हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से नई वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है Sunrisers Hyderabad versus Mumbai Indians के बीच में जो आईपीएल का मैच खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करूंगा। हर एक प्लेयर का अपडेट की कौन से प्लेयर को आपको जीएल में लेना है, कौन से प्लेयर को कैप्टन रखना है, कौन से प्लेयर को वॉइस कैप्टन रखना है और आज की ग्रैंड लीग टीम हमारी कौन सी कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर बनने वाली है, पूरा एनालाइज करूंगा वीडियो के अंदर। तो वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक जरूर बने रहें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि continue six grand league team आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है telegram channel का, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। तो आज का जो हमारा मैच होने वाला है Sunrisers Hyderabad versus Mumbai Indians के बीच में, तो क्या अपडेट रहेगी, किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है और किसको अपनी जीएल टीम में कैप्टन वॉइस कैप्टनसी पिक करना है, पूरा एनालाइज करेंगे वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पर पिच की बात कर लेते हैं ताकि हम ग्रैंड लीग टीम में जो six grand league team provide करूंगा मैं आपको वो अच्छी प्रकार से यहाँ पर क्रिएट हो जाए। तो यहाँ पर पिच की बात करें तो यहाँ पर Rajiv Gandhi international cricket stadium Hyderabad में यह मुकाबला खेले जाने वाला है और यहाँ पर जो पिच होती है वो बैटिंग की रहती है, ठीक है। पेसर्स को थोड़ी ठीक ठाक मदद मिलती है, लेकिन जो एवरेज स्कोर रहता है आपको एक सौ नब्बे, दो सौ प्लस आपको रन बनते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि हैदराबाद की टीम यहां पर दो सौ रन बना चुकी है, दो सौ प्लस रन यहां पर मार चुकी है। तो यहां पर आप एवरेज स्कोर दो सौ प्लस भी आपको देखने को मिल सकता है। तो यहां पर क्या पिच रहेगी और टोटल कितने मुकाबले खेले गए हैं इस पिच पर, और जो पहले बैटिंग करती है उसने किस कितने मुकाबले विन किए हैं, जो सेकंड बैटिंग करती है उसने कितने मुकाबले विन किए हैं, पूरा अपडेट जानने के बाद हम यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम क्रिएट करेंगे। तो फटाफट से अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें और telegram channel ज्वाइन करना मत भूलना। तो अब हम बात करते हैं पिच रिपोर्ट की कि टोटल यहां पर कितने मुकाबले खेले गए हैं। तो अभी तक आपने इंडिया का number one fantasy app Real eleven download नहीं किया है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, फटाफट से इस ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें क्योंकि यहाँ पर आपके विनिंग चांसेस सौ परसेंट हैं और यहाँ पर आपको डेली पचास हज़ार का गिववे भी आपको फ्री में देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पर हैदराबाद वर्सेज मुंबई, ठीक है, इसका गिववे है पचास हज़ार रुपये का, आपको ज्वाइन करना है और आप ईजी तरीके से पचास हज़ार रुपये विन कर सकते हैं। यहाँ पर बैक टू बैक गिववे भी चलते रहते हैं और यहाँ पर जो ट्रेंडिंग में अब जो चला है आपको मैं बता दूं, जो क्वेश्चन चलते हैं जैसे क्या Harry Brook Hyderabad versus Mumbai का मैच में सबसे ज़्यादा रन स्कोर करेंगे, आपको यस और नो करना है और आप इजी तरीके से अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो और यहां पर आप लाखों रुपए भी विन कर सकते हो। तो आपको सिर्फ गिववे ज्वाइन करना है और आप फ्री में यहां पर अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। आईपीएल आईपीएल में आप लाखों रुपए की अर्निंग कर लोगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इस ऐप का लिंक भी दिया हुआ है, फटाफट से इस ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया है तो। तो अब हम बात करते हैं टोटल मैचों की, टोटल यहां पर कितने मुकाबले खेले गए हैं।
तो यहाँ पर टोटल मुकाबलों के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर टोटल छियासठ मुकाबले खेले गए हैं और जो पहले बैटिंग करती है उसने उनतीस मुकाबले और जो सेकंड बैटिंग करती है उसने छत्तीस मुकाबले विन किए हैं। एवरेज स्कोर आपको एक सौ अट्ठावन का आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको रियल इलेवन पे back to back question answer भी आपको चलते रहते हैं। आपको कि सिर्फ क्वेश्चन का आंसर देना है और आप लाखों रुपए यहाँ पर विन कर सकते हैं। जैसे सूर्य कुमार यादव कितने रन मारेंगे, आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है और आप लाखों रुपए यहाँ से भी अर्न कर सकते हो। आपके लिए काफ़ी सारे यहाँ पर फीचर है, आप यहाँ पर क्वेश्चन आंसर से ही, गिववे से ही आप अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। तो फटाफट से इस ऐप को डाउनलोड जरूर करें, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। तो यहाँ पर जो सेकंड बैटिंग करती है उसका थोड़ा दबदबा यहाँ पर ज़्यादा बनने वाला है और यहाँ पर मुंबई की टीम यहाँ पर विन करके भी आ रही है मुकाबला, तो यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकती है। तो अब हम बात करते हैं ग्रैंड लीग टीमों की कि आज के मैच में ग्रैंड लीग टीम कौन सी यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस करेगी। तो यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको back to back grand league टीमें दिखा देता हूँ जो मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखी है। और मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा विकेट के बारे में भी बता देता हूँ कि टोटल यहाँ पर जो स्पिनर है उसको कितनी विकेट मिल चुकी है इस पिच पर। तो यहाँ पर चौबीस विकेट जो स्पिनर ले चुके हैं और पेसर्स को यहाँ पर इकतीस विकेट यहाँ पर मिल चुकी है। तो स्पिनर्स भी यहाँ पर ठीक ठाक विकेट निकाल लेते हैं और यहाँ पर पेसर्स को भी अच्छी खासी मदद मिलती है। यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम की बात करूँ तो यहाँ पर नंबर एक की ग्रैंड लीग की बात करूँ तो यहाँ पर कैप्टनसी मैंने सूर्य कुमार यादव को ट्राई किया है, वो इस कैप्टनसी यहाँ पर ईशान किशन के साथ देने वाला हूँ। यहाँ पर नीचे आपको तीन बैटिंग ऑर्डर, दो ऑलराउंडर, पाँच बॉलिंग सेक्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है मयंक मार्कंडे स्पिनर के तौर पर, ठीक है, क्योंकि स्पिनर को भी ठीक ठाक मदद यहाँ पर मिलती है। तो नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है। अब हम बात करेंगे नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम में कैप्टनसी मैंने एडन मार्करम को रखा है, वो इस कैप्टनसी कैमरन ग्रीन को ट्राई किया है, पिछले मुकाबले में एक ही विकेट ली थी। और यहाँ पर आपको शायद इस मैच में अगर बैटिंग ऑर्डर में ऊपर आपको देखने को मिलते हैं तो आप इसको कैप्टनसी में भी ट्राई कर सकते हो। ईशान किशन और यहाँ पर सूर्य कुमार यादव, राहुल त्रिपाठी, तिलक वर्मा, नीचे आपको पीयूष चावला और यहाँ पर आपको मार्कंडे फारूकी और मेंडिस को आपको यहाँ पर ट्राई करना है नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम में। तो फाइनली नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है। अब हम मैं बात करूँ नंबर तीन की ग्रैंड लीग की, तो यहाँ पर नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम में यहाँ पर जो मैं कैप्टनसी के तौर पर यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ, जो कैप्टन रहने वाला है रोहित शर्मा को यहाँ पर कैप्टनसी में आपको देखने को मिलेगा। वो इस कैप्टनसी मयंक अग्रवाल जो कंटिन्यू फ्लॉप है, तो शायद अगर चल जाते हैं इस मैच में तो अच्छा खासा प्रॉफिट भी आपको देखने को मिल सकता है। तो फाइनली नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम हमारी हो चुकी है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें और telegram channel जरूर ज्वाइन करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम। तो नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम में मैंने कैप्टनसी के तौर पर यहाँ पर हैरी ब्रुक को रखने वाला हूँ। पिछले मुकाबले में शतकीय पारी यहाँ पर खेली है, वो इस कैप्टनसी सूर्य कुमार यादव को पिछले मुकाबले में फिफ्टी प्लस रन मारे हैं, तो यहाँ पर कैप्टन वो इस कैप्टनसी हमारा कुछ इस प्रकार से रहेगा नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम में। बैक टू बैक स्क्रीनशॉट लेके आप टीम में एडिट कर सकते हो। फाइनल टीम आपको telegram channel पे भी अपडेट कर दूंगा कि कौन कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। यहाँ पर राहुल त्रिपाठी वो इस कैप्टनसी, तिलक वर्मा, ये फाइनल नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम रहने वाली है। उमरान मलिक, भुवनेश्वर कुमार, मयंकर मयंक मार्कंडे और पीयूष चावला, ठीक है। ये मेरी नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। अब मैं बात करूं नंबर सिक्स की, जो हमारी फाइनली ग्रैंड लीग टीम रहेगी, उसमें मैंने कैप्टनसी मयंक मार्कंडे, वो इस कैप्टनसी यहाँ पर जैनसन को ट्राई करने वाला हूँ, हैरी ब्रुक, राहुल त्रिपाठी और तिलक वर्मा और यहाँ पर रोहित शर्मा की जगह आप सूर्य कुमार यादव को ट्राई कर लेना, नीचे भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप कर लेना, यहाँ पर आप कोई न्यू बॉलर यहाँ पर ट्राई कर सकते हो फाइनली सिक्स नंबर की ग्रैंड लीग टीम में। तो फाइनली सिक्स ग्रैंड लीग टीम हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम बात करेंगे स्मॉल लीग टीम का कॉम्बिनेशन, क्योंकि ग्रैंड लीग टीम से भी अर्न करना है, स्मॉल लीग टीम से भी प्रॉफिट करना है, तो स्मॉल लीग टीम का कॉम्बिनेशन हमारा किस प्रकार से बनने वाला है। तो अब हम बात करेंगे स्मॉल लीग टीम का कॉम्बिनेशन। तो स्मॉल लीग टीम में कंटिन्यू रियल इलेवन पे ही खेलता हूं, आप भी back to back real eleven ही पे ही खेलें अगर आपको प्रॉफिट करना है, क्योंकि मैं भी इस ऐप से अच्छा खासा प्रॉफिट कर चुका हूं, तो आप भी इसी ऐप से खेलें, सौ परसेंट विनिंग चांसेज है इस ऐप के। तो यहाँ पर मैं ईशान किशन को रखने वाला हूँ स्मॉल लीग टीम में, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ तो यहाँ पर राहुल त्रिपाठी, सूर्य कुमार यादव और यहाँ पर आप रोहित शर्मा को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं ड्रॉप करके यहाँ पर हैरी ब्रुक को यहाँ पर रखने वाला हूँ, नीचे तिलक वर्मा, ठीक है। फाइनली स्मॉल लीग टीम में चार बैटिंग सेक्शन के साथ। और यहां पर ऑलराउंडर की बात करूं, एडन मार्करम और जैनसन, कैमरन ग्रीन को अभी के लिए ड्रॉप कर, करने वाला हूं, थोड़ा सा चेक करेंगे बाद में लाइनअप आने के बाद कि कौन सा प्लेयर बैटिंग ऑर्डर में ऊपर खेलने वाला है। और यहां पर मैं बात करूं ऑलराउंडर की, ऑलराउंडर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं बॉलिंग सेक्शन की। तो बॉलिंग सेक्शन में उमरान मलिक, नीचे यहाँ पर जो ट्राई करने वाला हूँ जेनसन, रिले मेंडिस और मयंक मार्कंडे, ठीक है। पीयूष चावला भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप यहाँ पर जेनसन को ड्रॉप करके यहाँ से आप पीयूष चावला के साथ भी जा सकते हो, ठीक है, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है। यहाँ पर अगर कैप्टनसी की बात करूँ, कैप्टन मेरा इस जो नंबर स्मॉल लीग की टीम रहेगी उसमें कैप्टनसी सूर्य कुमार यादव को रखने वाला हूं, वो इस कैप्टनसी यहां पर एडन मार्करम के साथ रखने वाला हूं फाइनली स्मॉल लीग टीम में। तो ये मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, और कोई अपडेट आएगी वो आपको telegram channel पे मिल जाएगी। फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि कंटिन्यू अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।